दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। पबजी गेम वगैरह खेलते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको PUBG LITE कंप्यूटर में प्ले करने का तरीका बताऊंगा, कैसे प्ले होगी। तो वैसे तो PUBG MOBILE मैंने कंप्यूटर में प्ले करके दिखाया हुआ है, जिसमें पूरी डिटेल से बताया हुआ है कि PUBG MOBILE कंप्यूटर में कैसे डाउनलोड करेंगे और इंटरनेट बचाना चाहते हैं तो मोबाइल वाली पबजी गेम उठा के कंप्यूटर में कैसे डालेंगे। उस वीडियो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वैसे तो ये special video PUBG lite computer में प्ले करने के लिए है, फिर भी मैं आपको यह हिंट तो दे ही दूंगा कि PUBG LITE के अलावा PUBG MOBILE को कंप्यूटर में कैसे चला सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अपना इंटरनेट कंप्यूटर में कनेक्ट कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दिया है, उस लिंक पे आ जाएंगे। डाउनलोड का बटन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। नौ दस एम बी का एक EXE file आपके कंप्यूटर में डाउनलोड होगा। डाउनलोड होने के बाद इसे ओपन कर लेंगे। येस के लिए ऑप्शन आएगा, येस कर देंगे। ब्राउजर को आप क्लोज कर सकते हैं, इसका काम हो गया है। इंस्टॉल दिखेगा, इस पर क्लिक करेंगे। मैं वीडियो को थोड़ा थोड़ा फॉरवर्ड करते रहूंगा आपका और अपना समय बचाने के लिए, लेकिन ये तो वीडियो है, आप रियल में कर रहे हैं तो समय दीजिएगा। कंप्लीट होने के बाद स्टार्ट बटन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इंस्टॉलिंग टर्बो इंजन दिखेगा आपको कहीं ना कहीं, आप देख सकते हैं मेरे कंप्यूटर में इंस्टॉल हो रहा है। मेरा कहने का मतलब ये है, जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है इसे इंस्टॉल होने देंगे। यहाँ पे सारा काम कंप्लीट हो गया है। अब आप जैसे PUBG MOBILE डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको PUBG MOBILE दिख जाएगा। अगर नहीं दिख रहा है तो आप सर्च कर लीजिए। डाउनलोड के लिए दिखेगा, डाउनलोड कर लेंगे। और डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद प्ले लिखा हुआ आ जाएगा, प्ले करेंगे, आपका गेम चालू हो जाएगा। वैसे तो अभी हम कंप्यूटर में PUBG LITE डालने वाले हैं तो इसे क्लोज कर दीजिए। माई कंप्यूटर खोल लेते हैं। लोकल डिस्क सी को छोड़ के आपको किसी न किसी डिस्क में प्रोग्राम और टेम्प नाम का फोल्डर दिखेगा। ये इसमें देख लेते हैं, हाँ इसमें दिख गया है। जहां आपको ये दोनों फोल्डर एक साथ मिल जाए, बस आप ये समझिए यही फोल्डर हमें चाहिए थे। अब प्रोग्राम फाइल के अंदर आएंगे, इसके अंदर भी आएंगे, यूआई दिखेगा, इसके अंदर आएंगे, एंड्रॉयड एम्यूलेटर दिखेगा, इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, कॉपी, माउस को डेस्कटॉप पे ले आएंगे और राइट क्लिक करेंगे, पेस्ट शॉर्टकट कर देंगे। अब इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर सेलेक्ट कर लेंगे, येस के लिए ऑप्शन आएगा, येस कर देंगे। यहाँ पे आप F9 दबाएंगे और कुछ ऐप्स आपको नजर आने लगेंगे। अगर आपका F9 काम नहीं किया है तो आप शिफ्ट प्लस F9 दबा लीजिए या तो Fn plus F9 दबा लीजिए। ब्राउजर दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, गूगल ओपन हो जाएगा। यहाँ पे PUBG LITE APK Pure लिखेंगे और सर्च कर देंगे। APK Pure वाली वेबसाइट आपको ओपन करनी है। डाउनलोड APK, आपकी डाउनलोडिंग होने लगेगी। आप ऊपर देखिए छोटा सा डाउनलोड का एरो बना हुआ आ गया है। शटर थोड़ा नीचे करके देखते हैं। यहाँ पे कितना समय लगेगा ये आपके इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करेगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद इसके ऊपर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट, इंस्टॉल, ओपन कर लेंगे, ओके। और ये अपडेट होने लगी है। अभी कुछ ही देर में हमारी पबजी प्ले हो जाएगी, यानी कि PUBG LITE. ओके के लिए ऑप्शन आएगा, ओके कर देंगे, बंद हो जाएगी और सब कुछ क्लोज कर देंगे। एक बार दोबारा से ओपन करेंगे, Facebook के जरिए साइन इन कर लेते हैं, एग्री, दोबारा से एग्री।
Login, continue. Server busy करके एक एरर मैसेज आएगा आपके पास। अगर नहीं आता है तो बहुत अच्छी बात है, आ गया है तो अब देखते हैं इसे कैसे सही करेंगे। फिलहाल अभी ओके पे क्लिक करते हैं, सबसे नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, सब क्लोज होने लगेगा। दोबारा से F9 दबाएंगे, ब्राउजर पे आ जाएंगे। यहाँ पे ES file explorer लिख के सर्च कर देंगे, सबसे ऊपर वाली वेबसाइट ओपन करेंगे, डाउनलोड APK पे क्लिक करेंगे, एक ऐप से दोबारा से डाउनलोड होने लगेगा। कंप्लीट होने के बाद ओपन कर लेंगे, नेक्स्ट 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 और इंस्टॉल ओपन कर लेंगे, एग्री स्टार्ट now tool पर क्लिक करेंगे, थोड़ा नीचे करेंगे इसे, रूट का ऑप्शन दिखेगा, इसे ऑन कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको एक लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक करेंगे, एक फाइल डाउनलोड हो जाएगी। डाउनलोड होने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, ये जिप फाइल होगी, इसे एक्सटेंड ऑल कर लेंगे। अगर एक्सटेंड ऑल का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो प्रॉपर्टीज पे आ जाएंगे, चेंज पे आ जाएंगे, यहाँ पे विंडोज एक्सप्लोरर सेलेक्ट कर लेंगे, ओके अप्लाई कर देंगे, ओके कर देंगे। दोबारा से राइट क्लिक करेंगे, एक्सटेंड ऑल का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, चेक मार्क लगा होगा, इसे हटा देंगे, एक्सटेंड इस फाइल के अंदर जाएंगे, यहाँ पे कुछ तीन फाइल होंगी, इनको सिलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे। अब दोबारा से my computer खोल लेंगे, प्रोग्राम और टेम्प नाम के जो फोल्डर थे आपकी जिस डिस्क में, उस डिस्क के अंदर आ जाएंगे, टेम्प फोल्डर के अंदर आएंगे, टीएक्स गेम इसके अंदर भी आ जाएंगे, मोबाइल गेम दिखेगा इसके अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और पेस्ट कर देंगे और दोबारा से राइट क्लिक करेंगे, न्यू और एक फोल्डर बना लेंगे। इस फोल्डर के अंदर भी राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। इसे अब क्लोज कर देंगे। अपने software के ऊपर आ जाते हैं। देखिए इतनी खिचड़ी हम लोग इसलिए पका रहे हैं क्योंकि PUBG LITE computer में चलाने के लिए अलाउ नहीं है। लोकल दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, डिवाइस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको कुछ फोल्डर बने हुए नजर आने चाहिए। फिलहाल तो यहाँ पे एमपीटी लिखा हुआ आ रहा है, ऊपर लोकल दिख रहा होगा आपको, इसके ऊपर क्रॉस का निशान होगा, इसके ऊपर टिक करेंगे। इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करेंगे, ये जो तीन लाइन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ध्यान से देखिए जहां मेरा माउस है, जहां मैं क्लिक करने वाला हूं, आप भी उसी पे क्लिक कीजिए। डाटा फोल्डर दिखेगा, इसके अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे आप थोड़ा नीचे करेंगे, आपको शेयर वन नाम का एक फोल्डर दिखेगा। अगर नहीं दिख रहा है तो रिफ्रेश का बटन बना हुआ है, रिफ्रेश कीजिए, दिख जाएगा। शेयर वन फोल्डर के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको वो फाइलें दिखेंगी जो हमने वहाँ पे पेस्ट करी थी। नहीं दिख रही है तो रिफ्रेश कर लीजिए, मेरे कंप्यूटर में अभी दिख रही है, देखिए रिफ्रेश करूंगा गायब हो जाएंगी या आ जाएंगी, ये देख सकते हैं आप। ये सब होता रहता है यहाँ पे। फिर प्रोजेक्ट नाम का एक ऐप्स दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इंस्टॉल के लिए आएगा, इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल ओपन नहीं करेंगे, डन कर देंगे। एक्सपोज इंस्टॉलर नाम का एक ऐप्स और मिलेगा, उसे भी इंस्टॉल करना है। अभी मुझे उसका नाम दिख नहीं रहा है, ये नीचे छुपा हुआ है। ये क्लिक किया, इंस्टॉल, दोबारा से इंस्टॉल। इंस्टॉल होने के बाद ओपन कर लेंगे। इस फ्रेमवर्क पे क्लिक करेंगे, ओके के लिए आएगा, ओके कर देंगे। इंस्टॉल अपडेट पे क्लिक करेंगे, दोबारा से ओके कर देंगे। सब कुछ क्लोज हो जाएगा और अपने आप दोबारा चालू होगा। दोबारा से एक्सपोज इंस्टॉलर ओपन कर लेंगे। पहले यहाँ पे एरर मैसेज लिखा हुआ आ रहा था, अब नहीं आ रहा होगा। इसका मतलब हमारा काम यहाँ तक हो चुका है। अब मॉड्यूल्स पे क्लिक करना है। प्रोजेक्ट नाम का वो ऐप्स दिखेगा जो हमने वहाँ पे इंस्टॉल किया था, इस पे मार्क लगा देंगे। अब यहाँ पे भी हमारा काम हो चुका है, इसे क्लोज कर देंगे। रिबूट करना होगा हमें, पूरा क्लोज कर देते हैं, एग्जिट।
एक दो बार रिफ्रेश करके दोबारा से ओपन करते हैं। इसके लिए ऑप्शन आया, इस कर दिया, दोबारा चालू हो रहा है। अब यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट दिखेगा, इसे ओपन कर लेंगे, इसका काम आ गया है। बाईपास पे क्लिक करेंगे, सक्सेसफुली बाईपास का मैसेज आ जाएगा। अब इसे क्लोज कर देंगे एक बार। एक बार दोबारा से प्रोजेक्ट ओपन करेंगे। यहाँ पे मॉड्यूल इज वर्किंग लिखा आना चाहिए और री बाईपास लिखा आना चाहिए। इसका मतलब हमारा काम हो गया है। इसे क्लोज कर देंगे और इसे बंद कर देंगे अब पूरा। फिर दोबारा से ओपन करेंगे। अब हमारा सारा काम लोहा हो चुका है। PUBG MOBILE ओपन कर लेंगे, वही जो लाइट आप देख सकते हैं PUBG LITE हमारे कंप्यूटर में लोडिंग होने लग रही है। क्रिएट, यहाँ पे अगर आप 18 साल से ज़्यादा पुराने हैं तो यस कर देंगे, नहीं तो बच्चे हैं तो नो कर देंगे। यस कर देता हूँ मैं। ओके, दोबारा से ओके, और दोबारा से नीचे किया, ओके कर दिया, क्रॉस क्रॉस कर देंगे। आ, वैसे ये लाल वाली लड़की काफ़ी अच्छी लग रही है, क्लोज कर देते हैं इसे। अभी गेम तो चल गई है, लेकिन हमें एक काम और करना है। साइड में देखेंगे छोटा सा आइकन जो दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। थोड़ा इसे साइड कर लेता हूँ। यहाँ पे इसके हमें कंट्रोलर ऑन करना है, इसे इधर सेट कर देते हैं, इसको ऑन कर देते हैं और सेव कर देंगे। बाकी आप सेटिंग पे जाके देख सकते हैं बाकी कंट्रोलर कैसे काम करेंगे। यहाँ पे आने के बाद दोबारा से उसी आइकन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको देख के समझ आ जाएगा कैसे क्या काम करने वाला है। अभी जैसे इसमें स्पीड का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो उसे लाने के लिए इस पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं शिफ्ट दबा देता हूँ, यानी कि शिफ्ट दबाने से और तेज भागने लगेगा। इसी तरह से आप बाकी चीज़ भी सेट कर सकते हैं। मैं एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। बाकी आप गेम के खिलाड़ी होने वाले हैं तो आपको खुद ही करना पड़ेगा, थोड़ा दिमाग लगाइए। अभी सेव कर देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई समस्या वगैरह है आपको तो हम कमेंट में डिस्कस कर सकते हैं। और कैसा लगा ये वीडियो, किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो मेरे को आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।